Hello friends, welcome to Navamuni school Jamnagar. आज हम पढ़ेंगे स्टैंडर्ड फिफ्थ, उसमें रिमझिम, चैप्टर नंबर थर्टीन, स्वामी की दादी। तो फ्रेंड्स, स्वामी की दादी के बारे में चैप्टर है कि वो कैसे अपने दादी के साथ बातें करता है, इस चैप्टर में बताया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बैठक और भोजन भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था पांच दरियों, तीन चादरों, पांच तकिया वाला भारी भरकम बिस्तर, पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लड़की का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। तो स्वामीनाथन की जो <clears throat> दादी थी वो भोजन कक्ष और बैठक के जो हवादार अंधेरा कमरा था उसी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी रहती थी। वहाँ पर उसका जो सब सामान पड़ा रहता था, चादर थे, तकिए थे, बक्सा था, बक्से के अंदर तांबे के सिक्के थे, इलायची थे, लौंग थे, सुपारी थी, ये सब उसमें रहता था। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रख के लौंग इलायची के गंध भरे वातावरण में अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। यानी कि रात का भोजन खाने के बाद जो स्वामीनाथन था अपनी दादी के पास रहता था और जो लौंग और इलायची के जो स्वाद आता है, जो महक आती है, वहाँ वो वो सब महक महसूस करता था। बड़ी प्रसन्नता से भरकर वह बोला, ओ दादी, तुम नहीं जानती राजम कितनी ऊंची चीज है। उसने दादी को राजम और मणि की पहली दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कह सुनाई। तो उसके बाद जो स्वामीनाथन थे उसने अपने दादी से कहा कि तुम राजन को नहीं जानती, राजम वो कितनी ऊंची चीज़ है। राजम और मणि को, मणि ने दोनों की दुश्मनी और दोस्ती की कहानी क्या स्वामीनाथन ने अपनी दादी को सुनाई। तुम्हें पता है उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है, स्वामीनाथन बोला। यानी कि आपको पता है कि उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है। सच? उस उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए, दादी ने पूछा। तो ये सच में उसके पास है तो उसको वर्दी क्यों चाहिए? उसके पिता पुलिस अध्यक्ष अधीक्षक है, वह यहाँ की पुलिस के सबसे बड़े अफसर है। दादी काफ़ी प्रभावित हुई। उनका सच में काफ़ी बड़ा दफ्तर होगा, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिन दिनों की कहानी सुनाने शुरू की जब स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिन्हें जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डरकर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। स्वामीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतजार करने लगा, लेकिन दादी बोलती ही गई, इधर उधर भटकती हुई और अलग अलग समय पर घटी घटनाओं को गड़मड़ करती हुई। यानी कि स्वामीनाथन ने कहा कि जो राजम है उसके पिता है वो कुछ पुलिस के बड़े अध्यक्ष यानी अफसर है, इसलिए वो अपने पुलिस के वो वर्दी पहनता रहा। तो दादी ने भी कहा कि जो उनके दादा थे वो भी एक रौबदार मैजिस्ट्रेट थे, उन्होंने उनसे भी सभी पुलिस वाले थे वो कांपते थे और खूंखार से खूंखार डाकू भी भाग जाते थे। और स्वामीनाथन है उसकी बात के खत्म होने का इंतजार कर रहा था। बस काफ़ी है दादी, उसने रुए रूखे स्वर में कहा, मैं तुम्हें राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिले हो? तो अभी वो दादी बात कर रही थी तो जो स्वामीनाथन था उसने कहा कि ठीक है ठीक है दादी, आप जो बोल रही हो वो सच बात है, लेकिन आप जानती हो राजम को गणित में कितने नंबर है? सारे नंबर मिलते होंगे, है ना? दादी ने पूछा। तो दादी ने पूछा कि उसको सारे सब नंबर मिलते हुए? अरे नहीं, उसे सौ में से नब्बे मिलते हैं, यानी कि उसे कितने मिलते हैं? सौ में से नब्बे मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसी तरह नंबर लेने चाहिए। तुम्हें पता है तुम्हारे दादा कभी-कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परीक्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दसवां हिस्सा वक्त लेते थे और फिर भी फिर उनके जवाब इतने शानदार होते देखिए कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक दे देते थे। जब उन्होंने एमए किया तो उन्होंने इतना बड़ा मेडल मिला था, मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही, पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई, नहीं तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता, याद आया, तब बच्चा उस दिन दस दिन का था। अरे मैंने नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था, तुम्हारी बुआ की पैदा हुई थी, पता है वह मेडल अब कहाँ है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और उसे बेवकूफ़ ने उसे गलवा कर चार चूड़ियाँ बना ली, और वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियाँ की मैं हमेशा कहती रही कि हूँ कि हमारे परिवार में एक उस जैसा महामूर्ख कोई नहीं। और अब बस भी करो दादी। <clears throat> चलो, तो दादी कहती थी कि जो राजम है उसको तो सारे नंबर मिलते होंगे, तो कि नहीं राजम को सारे नहीं नब्बे नंबर मिलते हैं, स्वामीनाथन ने कहा। तो स्वामीनाथन की दादी ने कहा अगर तुम मेहनत करोगे तो तुम्हें भी सबसे अच्छे नंबर मिलेंगे। तुम्हारे दादाजी थे वो भी सबसे अच्छे जवाब लिखते थे, यानी कि कभी-कभी परीक्षित परीक्षक है वो चकित हो जाते थे, मंत्रमुग्ध हो जाते थे। सबको जब सवाल का जवाब देना होता है तो तुम्हारा तुम्हारे दादाजी थे वो दसवें हिस्से का दसवें हिस्से तक वो जवाब दे सकते थे। और एमए में तो उन्हें एक मेडल भी मिला था और वो मेडल मैं गले में पहनती थी, ऐसा दादी ने कहा। लेकिन वो मेडल मैंने कब निकाला? दादी ने फिर वो मेडल गले में से कब निकाला है कि तुम्हारे पिता का जन्म हुआ तब या फिर तुम्हारी बुआ का जन्म हुआ तब? नहीं, उन्हें पता चल गया कि तुम्हारी बुआ का जन्म हुआ तब मैंने वो मेडल निकाला था और मैंने उसे तुम्हारी बुआ को वो दे दिया था, लेकिन उस बेवकूफ़ ने क्या किया, उसे गलवा कर क्या किया, चार चूड़ियाँ बनवा ली। हमारे घर में सबसे बड़ा मूर्ख कौन है? तो हमारी बुआ है। फिर स्वामीनाथन ने कहा कि ओहो, अब बस भी करो, तो अब बस भी करो, तुम बेकार की पुरानी कहानियाँ सुनाती रहती हो, क्या तुम राजम के बारे में नहीं सुनना चाहती? तो अभी फिर से स्वामीनाथन बोला कि आप ये पुरानी पुरानी कहानियाँ बातें हमारे घर की सुनाया करती हो, आप राजम के बारे में बारे में सुनिए। हाँ हाँ बोलो। दादी, जब राजम छोटा सा लड़का था उसने शेर मारा था, यानी कि दादी जब राजम छोटा था तो उसने शेर मार दिया था। सच बड़ा बहादुर लड़का है। तो दादी ने कहा कि बहा बड़ा बहादुर लड़का है। तुम यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा। स्वामीनाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे, राजम उनके साथ था। अचानक दो शेर उन पर झपटे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया, दूसरे ने राजम को पीछा किया। राजम एक झाड़ी के पीछे छुप गया और वहीं से गोली चलाकर शेर को मार डाला। दादी, क्या तुम सो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा। अभी ये स्वामीनाथन ने कहा कि राजम वो है उसने शेर को मार डाला था, तो दादी ने कहा कि सच तो, तो बहुत बहादुर लड़का है। तो उसने कहा कि तुम मुझे खुश करने के लिए बोल रहे हो, लेकिन सच में एक बार राजम और उसके पिता थे, वो जंगल में डेरा डाले हुए थे, तो राजम उनके साथ था। अचानक दो शेर आए और उन पर हमला कर दिया, तो एक शेर ने पिता को पीछे से गिरा दिया, दूसरे शेर दूसरा शेर है वो राजम के पीछे चला गया। राजम झाड़ी में फिर छुप गया और गोली चलाकर शेर को मार डाला। तो फिर से वो बोला कि दादी ये कहानी तुम सु, सुन तो रही हो या सो गई? नहीं बेटा सुन रही। तो फिर से दादी ने कहा कि नहीं सुन रही हूँ। अच्छा बताओ कितने शेर आए थे? तो फिर वो चेक कर रहा था स्वामीनाथन के दादी ने सुना है कि नहीं थी। उसने कहा कि कितने शेर थे? तो दो शेर राजम पर झपटे थे, दादी ने जवाब दिया। तो दादी ने कहा कि दो शेर राजम पर झपटे थे। स्वामीनाथन दादी के गलत जवाब से चिढ़ गया। मैं तुम्हें इतनी जरूरी बातें बता रहा हूँ और तुम नींद में न जाने क्या क्या उजुल उजल जलुल कल्पना किए जा रही हो। अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। मैं जानता हूँ तुम क्यों ऐसा कर रही हो, तुम राजम को पसंद नहीं करती। तो फिर से दादी ने कहा राजम पर दो शेर झपटे। तो स्वामीनाथन ने तो कहा था कि एक शेर राजम पर झपटा था, एक उसके पिताजी पर। तो फिर स्वामीनाथन ने वो चिढ़ गया, गुस्सा हो गया कि मैं तुम्हें ये सब बातें बता रहा हूँ लेकिन तुम्हें तो सब नींद आ रही है, तुम्हें राजम पसंद नहीं है। नहीं नहीं वह तो बहुत प्यारा लड़का है, दादी ने बड़े विश्वास से कहा। उन्होंने राजम को देखा तक नहीं था। स्वामीनाथन खुश हो गया। दूसरे एक क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा हुआ, दादी शायद तुम्हें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है। यानी कि फिर से दादी ने कहा कि ना ना रा, राजम तो बहुत अच्छा लड़का है, प्यारा लड़का है। दादी विश्वास से जवाब दिया तो स्वामीनाथन खुश हो गया, लेकिन दूसरे क्षण उसे पता लगा कि चलो दादी को कोई दूसरी बात मैं बताता हूँ। तो उन्होंने कहा कि मैं आपको दूसरी कहानी सुनाता हूँ। मैं एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, दादी ने स्वर में मिठास भरकर कहा। स्वामीनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा, जो भी उसे झूठ झूठा कहेगा वह उसे गोली मार देगा। यानी कि दादी ने कहा कि मैं तुम्हारे एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, तुम सच्चे हो। तो फिर स्वामीनाथन ने कहा कि अगर कोई मेरी बातों पर विश्वास नहीं करेगा तो मैं उस पर गोली मार दूंगा। दादी ने इसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चों को खो दिया और अंत में उसे कुछ सब कुछ वापस मिल गया। उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक कर बोलने लगी, फिर वह भी सो गई। आर के नारायण मस्तराम कपूर। यानी कि दादी ने उसके बाद स्वामीनाथन को हरिश्चंद्र की कहानी सुनाई, जो हरिश्चंद्र अपने सत्य बोलने के कारण उसके अपने पत्नी, सिंहासन, बच्चों को खोना पड़ा था। और ऐसे ऐसे कहानी बढ़ रही थी तो स्वामीनाथन धीरे धीरे सो गया था और दादी भी बाद में सो गई। चलिए आगे कहानी से। सच राजम बड़ा बहादुर बड़ा है, बहादुर लड़का है। स्वामी को क्यों लगा कि दादी ने यह बात उसे खुश करने के लिए कही है? क्योंकि उसे ऐसा लगा कि दादी है उसकी बात पर ध्यान नहीं दे रही है। मेडल में चूड़ियां बनवा लेने पर दादी ने बुआ को महामूर्ख क्यों माना? क्योंकि ये मेडल उसके पिताजी को एमए में मिला था, इसलिए एक चिन्ह के रूप में था, यादी के रूप में था, इसलिए उसको उसके पास रखना चाहिए, न कि उसकी चूड़ियाँ बनानी चाहिए। पाठ के आधार पर दादी या स्वामी के स्वभाव, आदतों आदि के बारे में तुम्हें क्या पता चलता है? किसी एक के बारे में दस बारह वाक्य देखो। तो दादी या स्वामीनाथन के बारे में दस बारह वाक्य लिखने के दादी है उनकी उम्र बड़ी हो गई थी, या फिर आप स्वामीनाथन के लिख सकते हैं स्वामी है अभी छोटा बच्चा था, स्वामी है और राजम पर विश्वास करता था, स्वामी है उसको कहानी सुनाता था, ऐसे आपको वाक्य लिखने हैं। उसके बाद तुम्हारी समझ से स्वामी ने राजम को ऊंची चीज माना, क्या तुम स्वामी की राय से सहमत हो? अपने उत्तर के कारण लिखो। यानी कि राजम है ऊंची चीज माना है क्योंकि उन्होंने शेर को मार डाला था इसलिए। स्वामी का अपनी दादी के साथ कैसा रिश्ता था? तीन चार वाक्य में लिखो। तो स्वामी अपने दादी के साथ रहता था, उनके साथ बातचीत करता था, उनके साथ बोलता था, ये सभी बातें करता था, कहानी सुनता था और सुनाता था। कहानी और तुम। स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेशन थे। किसी व्यक्ति को रौब किन बातों से पता चलता है?
सो रोब किन बातों से पता चलता है? तो किसी भी व्यक्ति को रोब कौन जमाता है? तो हमारे घर में भी कई बड़े जो लोग होते हैं रोब जमाते हैं। उसी तरह चलिए, तुम्हारे आसपास कोई रोबदार व्यक्ति है, शब्दों के जरिए उसका खाका खींचो, यानी आपके आजू बाजू में भी कोई रोबदार व्यक्ति होगा, बार बार आपको रोब जमाता होगा, तो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद स्वामीनाथन की दादी के पास बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। तुम कब सुरक्षित महसूस करते हो, तो आपको ये बताना है। उसके बाद तुम इन हालात के हालात में कैसा महसूस करती हो दोस्त के घर पे, तो फ्रेंड्स ये भी आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद पता करो सब मजिस्ट्रेट कौन होता है, वह क्या वह पुलिस के विभाग में आता है, सब मजिस्ट्रेट यानी जो कोर्ट में होता है वही। उसके बाद तुम्हारा घर या स्कूल किस थाने में आता है, थाने में कौन कौन से पद होते हैं, इन व्यक्तियों के नाम भी पता करो। इन पदों पर नीचे दिए तालिका एकटा दी गई जिन जानकारी को, जैसे एक पुलिस स्टेशन होता है फ्रेंड्स, उसमें इंस्पेक्टर होते हैं, पीएसआई होते हैं, उसके बाद कांस्टेबल होते हैं, एसआरपी के जवान हो सकते हैं, उसके बाद होमगार्ड के जवान होते हैं। चलिए आगे, दादी का बक्सा। दादी का सामान था पांच दरिया, तीन चादरें, लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। दादी अपने बक्से में इलायची, लौंग और सुपारी को क्या क्यों रखती होगी? क्योंकि वो रात को चबाने के लिए। क्या तुम्हारे घर में इनका इस्तेमाल होता है, किस किस तरह करते हो? तो तुम्हारे घर में कैसा होता है, दाल बना में या फिर कुछ सब्जी में हम डालते हैं। उसके बाद तांबे के सिक्के बनाने के लिए किस धातु का उपयोग होता है? तांबे का होता है। उसके बाद सिक्के कौन कौन सी धातु के बन बने हो सकते हैं? सिक्के है तांबे का है, सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, उसके बाद पीतल के, एल्यूमिनियम, ऐसे कई सारे सिक्के होते होते हैं। शब्दों की बात, नीचे पहले स्तंभ में रेखांकित विशेषणों और दूसरे स्तंभ में शब्द का वाक्य में प्रयोग करो। तुम एक से अधिक वाक्य का सहारा भी ले सकते हो, जैसे उजल उल जलुल कल्पना चेतावनी, तो उल जलुल कल्पना चेतावनी, आपको इसमें वाक्य का प्रयोग करना है इन सभी में। चलिए आगे, नीचे कहानी से कुछ वाक्यों के अंश दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर वाक्य मैं एक आपको बता दूं, जैसे रूखा स्वर, तो आशा का स्वर रूखा है, ऐसे आप लिख सकते हैं। उसके बाद खुखार डाकू, तो भैरव सिंह एक खुखार डाकू था। उल उलझ जलुल कल्पना, तो स्वामी स्वामी उलल जलुल कल्पना करते थे। उसके बाद नीचे दिए गए वाक्यांशों के वाक्य का अंश दिए गए हैं, उनमें जिन शब्द के नीचे रेखा खींची है उनका पहचान करो। जैसे वर्दी, फ्रेंड्स यहाँ पे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दो यहाँ पे प्रकार के लिंग होती है। स्त्रीलिंग पुल्लिंग, उसमें पुलिस की वर्दी, तो वर्दी क्या हो गई, स्त्रीलिंग हो गई। उसके पांच सिक्के, सिक्के यानी पुल्लिंग, हिस्सा, हिस्सा भी पुल्लिंग, दफ्तर भी पुल्लिंग, सामान, सामान, सामान रखा है, सामान रखी है नहीं है इसलिए है, इसलिए पुल्लिंग। उसके बाद उस जैसा महामूर्ख, महामूर्ख वो भी पुल्लिंग। उसके बाद यहाँ पे एक गोलू की एक चित्रवार्ता दी गई है, तो आप ये चित्रवार्ता पढ़िएगा, इसलिए आपको पता चलेगा। अभी आगे बढ़ते हैं आसपास। तो चलिए आसपास, कभी किसी नई और अच्छी बातों को समझने के लिए अकाद कठिन शब्द भी जान लेने में मजा आता है। पर्यावरण एक ऐसा ही शब्द है, हमारे बिल्कुल आसपास और खूब दूर दूर जो कुछ भी है उसका बहुत सा भाग, बहुत सी चीज़ें, उसकी बहुत सी बातें ऐसे शब्द में समा जाएंगी। मिट्टी, पानी, हवा, नदी, ताल, तलैया, समुद्र, पहाड़, पेड़ पौधे, जंगल, जंगल में रहने वाले पशु पक्षी, जंगल में के बाहर, गांव के गांव में, शहरों में रहने वाले हम, यह सब कुछ पर्यावरण जैसे छोटे से शब्द में आता है। यानी कि फ्रेंड्स जो नए नए शब्द होते हैं हमारे आसपास, उसमें एक है पर्यावरण। सो पर्यावरण में हम जैसे पर्यावरण के बारे में जानते हैं, हमारी मिट्टी है, पानी है, हवा है, नदी है, समुद्र है, वो सब पर्यावरण है। इस बहुत हम इस बहुत ही बड़े चारों तरफ फैले पर्यावरण का एक बिल्कुल छोटा सा भाग पर है, पर छोटा सा हिस्सा होते हुए भी हमने इस पर्यावरण को बिगाड़ना शुरू कर दिया है। हमारा पर्यावरण बिगड़ेगा तो हम सब हम सब पर भी इसका असर अच्छा नहीं होगा। इसलिए पर्यावरण की बातों को हमें अपने विद्यालयों में, अपने घर में भी धीरे धीरे समझना चाहिए। यानी कि फ्रेंड्स पर्यावरण है वो हमने बिगाड़ना शुरू किया है, जो संतुलन है वो पर्यावरण का धीरे धीरे क्या हो रहा है, बिगड़ रहा है। इसलिए हमें वो सुधारना पड़ेगा पेड़ पौधे उगाकर। यह हमारे यह भाग हमारे पर्यावरण को समझने की शुरुआत है। इससे दिए इसमें दिए गए पाठ हमारे लिए एक दरवाज़ा खोलते हैं। इस दरवाजे से बाहर निकलकर हम और कई नई बातें, जानकारियाँ भी खुद भी सीख सकेंगे। यानी कई सारे एक ऐसे पाठ है उसके बारे में जानकर हम सीखेंगे। जैसे बाघ आया उस रात कविता में हमारे परिवार की तरफ बाघ के परिवार की बात आई है, तो पर्यावरण का हिस्सा है। पर इधर हमारे जंगलों का यह राज गायब हो चला है, बाघों का और वनों में रहने वाले दूसरों जीवों का शिकार मना है, फिर भी चोरी छिपे इन बाघों का मारा जा रहा है। इनको बचाने के लिए क्या कोशिश हो रही है, इस बारे में भी सोचने चाहिए। यानी कि कई सारे हमारे बाघ है, चैप्टर है, आगे हम पढ़ेंगे तो बाघ का, बाघ का भी एक क्या है, परिवार होता है, जहाँ जंगल काटे जा रहे हैं तो बाघ है उसको मारा जा रहा है, उसका शिकार किया जा रहा है। एशियाई शेर के लिए मीठी गोलियाँ पाठ हमें बताता है कि शेर कभी कभी बीमार पड़ सकता है और तब उसकी देखभाल उसी तरह करनी पड़ती है जिस तरह बीमार पड़ने पर हम अपनी देखभाल करते हैं। यानी कि आगे का जो पाठ है वो एशियाई शेर के मीठी गोलियाँ, उसमें भी हमें हमें जैसे हम बीमार पड़ते हैं उसी तरह वो भी बीमार पड़ते हैं तो उसकी देखभाल ऐसे ही हो सकती है। किसी भी पक्षी को मारने से ज़्यादा बहादुरी तो उसे बचाने में है। बिसन की दिलेरी पाठ में यह बात बताई गई, यानी कि आगे जो पाठ है बिसन की दिलेरी, उसमें पक्षी को मारने से बचाने की बात गई है। उसके बाद पानी रे पानी में जल चक्र की किताब को आगे बढ़ाकर अकाल और बाढ़ की परिस्थिति को समझाया गया है। इससे हमें हर जगह फैले रहे जल संकट को समझने और उसे सुलझाने का भी रास्ता मिलता है। यानी कि पानी रे पानी पाठ में हम पानी के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे हम पानी के संकट को बचाएंगे। छोटी सी नदी, हमारी नदी कविता नदी और उससे जुड़े हमारे जीवन की एक सुंदर झलक दिखाती है, लेकिन आज तो हमारे शहरों का कारखाना गंदा पानी छोटी बड़ी सब नदियों को मिल रहा है और उन्हें बर्बाद कर रहा है। इस कविता में कवि रविंद्रनाथ ठाकुर के पुश्तैनी घर और उनके बच्चे बचपन की झलक हमें जोड़ा साको वाला घर नामक पाठ में मिलती। यानी कि छोटी सी नदी कविता में हम नदी के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम जोड़ा साको वाले घर यानी उसमें हम रविंद्रनाथ टैगोर के जो बचपन है उसकी झलक लेंगे। चुनौती हिमालय की पाठ में हम बर्फ से ढके ऐसे ऊंचे पहाड़ पर चढ़ चढ़ाता चला जाता है जहां आठ कदम चलना भी बहुत कठिन होता है, लेकिन यहाँ भी जीवन चलता है। पेड़ों से हमारा जीवन कई स्तर पर जुड़ा है। इस तरह रिश्ते की बात हम क्या उगाते हैं कविता में उठाई गई। यानी कि चुनौती चुनौती हिमालय की चैप्टर में हम हिमालय के बारे में पढ़ेंगे और हम क्या उगाते हैं उस उस कविता में हम हम क्या उगाते हैं उस कविता में हम पेड़ों के बारे में भी बात करेंगे। इन पाठों में हमें हाथी, शेर, तीतर, नदी, बर्फ, पेड़ और उन न जाने क्या क्या मिलेगा, लेकिन पर्यावरण का यह दरवाज़ा एक बार खुल जाए तो हम इन बातों से भी आगे बढ़कर गायब हो चुके डायनासोर तक खो सकें, खोज सकेंगे। इतने बड़े लंबे चौड़े जानवर यदि धरती से गायब हो सकते हैं तो हमें थोड़ा ठहर कर यह भी सोचना पड़ेगा कि पर्यावरण की बेकदरी करने पर क्या हम सब भी बच पाएंगे। यानी कि फ्रेंड्स देखिए, पर्यावरण में हाथी है, शेर है, तीतर है, नदी है, सब भी पर्यावरण में है। तो आप जानते हैं डायनासोर जो कई साल पहले डायनासोर पृथ्वी पर है थे, लेकिन अभी पृथ्वी पर नहीं है, वो गायब हो गए। तो क्या हम भी अगर पर्यावरण के बारे में नहीं सोचेंगे तो हम भी गायब हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स आगे हम जो भी बातें करेंगे वो पर्यावरण में आने वाली सभी चीज़ों वस्तुओं पर आधारित होगी, इसलिए यहाँ पे बात की गई है। तो चलिए यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट हो गया, वीडियो को देखते रहिएगा। Thank you.